नवस्कार दोस्तों आज मैं आपको नसों में दर्द होने के कारण क्या है साथ ही नसों की कमजोरी की लक्षण क्या है और इसका घरेलू इलाज क्या है मैं आपको बताऊंगा तो जैसा कि आप सभी जानते हैं प्रदूसर बहुत जादा बढ़ता जा रहा है जिसके कारण आपको या मानू सरीर में बहुत परिसानी होती है हमारे सरीर का सबसे महत पूर भाग नस होता है नसों के जरिये हमारे सरीर में खून की पूर्टी होती है और यदि इसमें कोई बाधा आ जाती है तो नसे एकदम सिकुर जाती हैं और जिससे हमारे नसों में दर्द शुरू हो जाती है नस को इंगलिस में नर्व कहते हैं नर्व पैन में बहुत ही तकलीफ होती है और यदि हम इसे समय पर ध्यान न दें तो ये परिशानी जीवन भर रहती है गर्दन, हाथ, पैर, कमर और पीट में दर्द होता है ये समय से इसका इलाज न कराया जाए तो ये हमें बहुत परिशान करता है से लिए आज मैं आपको इस पोश्ट के माध्यम से बताने जा रहा हूँ कि नसों का दर्द, आप सभी जानते हैं बहुत पीड़ा दायक होता है यदि हम इसको ये सोच कर टाल दें कि ये रोग अपने आप ठीक हो जाएगा तो ये बात बिल्कुल गलत है क्योंकि ये ऐसा रोग है जो समय के साथ बढ़ती चली जाएगी और बाद में बहुत कश्ट होगा इसलिए इस इलाज समय के साथ सुरू कर देना चाहिए तो आईए जानते हैं दोस्तों कि नसों में दर्द होने के कारण क्या है तो आपको बताऊं रासाइनिक प्रदूसर्ण के कारण ऐसा देखा जाता है तो आपको प्रदूसर्ण से बचने की बहुत ही जरूरत है दूसरा आपको बताऊं कारण मधुमेह के कारण भी ऐसा होता है तो आपको बताऊं हमें अपने सरीर का ध्यान जरूर रखना चाहिए हो सके तो बीमारी कोई भी हो समय पर इलाज कर लेना चाहिए क्योंकि एक छोटी सी बीमारी बहुत रूब धान कर लेते है इसलिए अगर हम छोटी छोटी बीमारी को इग्नोर ना करके उस पर ध्यान दें और समय पर इलाज कर लें तो बड़ी बीमारी से बचा जा सकता है इसका और भी कारण बताऊं जैसे की क्रोनिकल, रिनल, इंसिफियंसी, संक्रमर जैसे सिगल्स, सिफलेस और लाइम डिजीज से भी होता है नसों का दबा होना भी कारण है नसों में सूजन होना, नसों का दर्द अक्सर ड्रक्स के कारण होता है यदि आप ड्रक्स लेते हैं, तो हमारे नसों को बहुत नुक्सान पहुंचाता है तो यह रहा दोस्तों कारण अब आईए जानते हैं नसों में दर्द होने के लक्षण क्या है नसों की कमजोरी के लक्षण क्या है तो आपको बताऊं नसों में दर्ध होना और नसों में जलन होना ये सबसे बड़ा लक्षण है दूसरा बताऊं जिस भाग में दर्ध हो रहा है उस भाग के मान स्पेशियों में कमजोरी होना ये भी लक्षण है अचानक नसों में दर्ध होना दवाने से या चूने से प्रभावी छेत्र में बहुत दर्ध होना बार-बार नसों में दर्ध होना ये सारे नसों की कमजोरी के लक्षण हैं तो इस तरह आप सभी ने जाना कारण और लक्षण अब आए जानते हैं नसों के दर्द से छुटकारा पाने का घरेलू इलाज क्या है तो आपको बताना चाहूंगा पुदीने के तेल से नसों के दर्द का इलाज संभो है कैसे यदि आपकी नसों में बहुत दर्द हो रहा है तो आपको अपने दर्द से प्रभावी छेतर में पुदीने के तेल से मालिस करना चाहिए इससे आपको नसों के दर्द में बहुत लाब होगा वैसे हम सभी जानते हैं पुदीना एक बहुत ही अच्छी अउसदी है जिसके सेवन से हमारा सरीर स्वस्त रहता है इसका इस्तेमाल हमें जरूर करना चाहिए दूसरा बताऊं सरसों के तेल से नसों के दर्द का इलाज संभो है जी हाँ सरसों के तेल से नसों के दर्द से छुटकार अपास सकते हैं आप सरसों के तेल को गरम करके से मालिस करें ऐसा करने से आपको निश्चित ही लाब होगा आप सभी जानते हैं और सभी सरसो के तेल का सेवन करते हैं कि एक आउसदी से कम नहीं है दूसरा आपको बताऊं लिवेंडर के फूल तथा सुईया को नहाने के पानी में मिला कर नहाने से बहुत हिलाब होता है इसका इस्तेमाल करने से हम जरूर स्वस्त रह सकते हैं दोस्तों यदि आपकी नसों में बहुत दर्द होता है तो आपको नियमित ब्यायाम करना चाहिए जिससे नसों को बहुत लाब होता है और इसमें पड़ी हुई गाठ भी धीरे धीरे ठीक हो जाती है भ्रस्तिका प्राणायाम करने से भी नसों के रोगी को बहुत लाब होता है और अनुलोम बिलोम प्राणायाम करने से भी नसों में होने वाली दिक्कत को एक दम से दूर किया जा सकता है और बहुत दिनों तक करेंगे तो ये बीमारी जड़ से खत्म हो जाएगी दोस्तों यदि आप बाबा राम दियों के बताए गए व्यायाम को रोज करेंगे तो आपको निस्चित्थी फायदा होगा इसलिए आपको बाबा राम दियों के बताए हुए नसों से रिलेटड व्यायाम को रोज करना चाहिए पुदीने के तेल को नसों में जरूर लगाना चाहिए क्योंकि पुदीना इसका रामबान इलाज है तो दोस्तों मैं समझ सकता हूँ आप सभी को मेरा ये वीडियो बेहत पसंद आया होगा अगर आपको मेरा ये पोश्ट पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें सेयर करें थैंक यू